Hello everyone, welcome to the session. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं grade seventh Punjab school education board की सोशल स्टडीज और उसमें से history section, lesson number 12 monumental architecture, मतलब कौन-कौन सी इमारतें किस-किस समय में बनी थी वो आज हम इस क्लास में पढ़ेंगे। देखिए, बहुत सारी अलग-अलग तरीके की इमारतें इंडिया में आपको देखने को मिलेंगी, जैसे टेम्पल्स हो गए, मंदिर, गुरुद्वारा, फोर्ट्स, पैलेसेस, हवेली हो गई, बाग हो गए। इनका अलग-अलग स्टाइल है, अलग-अलग मटेरियल सामान की ये बनी हुई है और जो आर्किटेक्चर की जो कला है, इनके अंदर जो तस्वीरें गढ़ी गई हैं, पेंटिंग्स बनाई गई हैं और किन लोगों ने इन्हें बनाया, कैसे बनाया था, क्या सामान उस टाइम पे उपलब्ध था, ये सब आज हम इस क्लास में पढ़ेंगे। इस क्लास में हम तीन पीरियड के बारे में बात करेंगे। पहला 800 से लेके 1200 एडी, सेकंड 1206 एडी से लेके 1526 एडी और तीसरा 1526 एडी से लेके 1707 एडी। सबसे पहले बात करते हैं 800 एडी से 1200 एडी की। जो नॉर्थ इंडिया में मॉन्यूमेंट्स बने थे इस टाइम पे वो कैसे थे। अब इसको याद करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक दे रही हूं, आप वैसे वैसे याद करते जाइए। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें विष्णु टेम्पल जो था जगन्नाथपुरी के अंदर, तो जग के एक ही भगवान है विष्णु, आप उसको याद कर सकते हैं, जग के भगवान है विष्णु, तो विष्णु टेम्पल जगन्नाथपुरी के अंदर। दूसरा लिंगराज टेम्पल बना था भुवनेश्वर के अंदर, आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं, लिंग जो है वो हमें भुवनेश्वर में जाके पता लग सकता है या राज जो थे वो भुवनेश्वर से थे। तीसरा सन टेम्पल जो है वो कोणार्क में है, सन याद रखना कोणार्क का था। महादेवा टेम्पल है खजुराहो बुंदेलखंड के अंदर, तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं, महादेव ने बनाया था लैंड, धरती को बनाया था, तो इस तरीके से बुंदेलखंड बनाने वाले लैंड थे महादेव, तो बुंदेलखंड। अगला आपकी बुक में दिया तेजपाल टेम्पल जो है माउंट आबू में। ये कुछ इंपॉर्टेंट टेम्पल्स थे नॉर्थ इंडिया के, तो आप ऐसे याद कर सकते हो कि जो तेज भाई साहब थे वो आबू से थे, माउंट आबू से थे और सोलंकी किंगडम से भी थे वो। बस इतनी चीज याद रखना, इसके बारे में एक बार आपको आगे रिवाइज करवाऊंगी। अब देखिए खास बात यह है कि जो नॉर्थ इंडिया, भारत के उत्तरी भाग में जो टेम्पल का आर्किटेक्चरल स्टाइल था उसे हम बोलते थे नगारा स्टाइल। नगारा स्टाइल की खास बात यह है, एन से नगारा, एन से नॉर्थ इंडिया, और ऐसे टेम्पल के अंदर सिर्फ एक पीक होती थी, एक तरीके का जिसे हम बोलते हैं शिखर होता था।
ये काफी अलग है द्राविडियन स्टाइल के जो मंदिर थे जो हमें साउथ इंडिया में मिलते हैं। द्राविडियन स्टाइल जो है वो बाद में आना शुरू हुआ, मतलब वो बाद में बना। द्राविडियन स्टाइल में जब आप एंटर करते हो मंदिर के अंदर तो एक बड़ा सा आपको गेटवे दिखाई देगा, आप देख सकते हैं, जिसे हम बोलते हैं गोपुरम। ये इंडिया के नॉर्थ उत्तरी भाग के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगा। नॉर्थ इंडियन स्टाइल आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार के अंदर। एक टावर होता है जिसे हम शिकारा बोलते हैं, जिसका टॉप जो है वो गोल होता है, राउंडेड टॉप होता है, या आप कह सकते हैं कर्व्ड होता है। इसमें पिलर्स नहीं होते, इन टेम्पल्स के अंदर पिलर्स नहीं होते और गोपुरम्स भी नहीं होते। गोपुरम का मतलब जो मैंने आपको बताया, एंटर करते हुए एक बड़ा सा गेट तरीके का जो होता है, जो साउथ इंडिया के टेम्पल्स में मिलता है, जिसे हम बोलते हैं द्राविडियन स्टाइल। एक और चीज, नॉर्थ इंडिया में पानी के जो टैंक थे जो मंदिर के अंदर होते हैं वो नहीं थे। साउथ इंडिया के अंदर द्राविडियन स्टाइल के अंदर आपको ये मिल जाएंगे। और आखिरी चीज, नगारा स्टाइल के अंदर जो बाउंड्री है वो फिक्स नहीं थी। द्राविडियन स्टाइल के अंदर जो मंदिर की जो बाउंड्री है उसे फिक्स कर दिया जाता था। मेन फर्क ये है कि नगारा स्टाइल के जो टेम्पल थे वो सिर्फ वर्शिप के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, लेकिन द्राविडियन स्टाइल जो था, जो साउथ में चल रहा था, उसके अंदर जो टेम्पल था, मंदिर था, वहां पे बिजनेस भी होता था, मतलब व्यापार के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था, मीटिंग्स के लिए भी और रिलीजियस पर्पस के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि जो नगारा स्टाइल है आर्किटेक्चर का, उसके एग्जाम्पल क्या-क्या है। याद रखना, खजुराहो टेम्पल मध्य प्रदेश के अंदर इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, जो चंडेला रूलर्स ने बनाया था। अब इसको याद करने का ट्रिक क्या है, खजुराहो को याद रखो काजू से। काजू मिलते थे मध्य प्रदेश में और जो चल्ले थे रूलर्स उनको पता ही नहीं था कि वो मध्य प्रदेश में काजू मिलते हैं, तो चंडेलास काजू मध्य प्रदेश, ऐसे याद रखना। लिंग राजा टेम्पल के बारे में मैंने आपको बताया, या तो आप याद कर लो, लिंग पता लगता है भुवनेश्वर में जाके। सन टेम्पल कोणार्क का था और जगन्नाथ टेम्पल जग के एक ही भगवान है पूरे जग को जो चलाते हैं, बताओ कौन? पुरी के अंदर विष्णु भगवान का टेम्पल बताया था ना, याद है कि नहीं? चलिए तेजपाल जी की बात करते हैं जो माउंट आबू से थे राजस्थान के अंदर। और मैंने आपको बताया था तेजपाल जी माउंट आबू से हैं, सोलंकी उनकी कास्ट है, तेजपाल सोलंकी से याद कर लेना क्योंकि तेजपाल टेम्पल बनवाया गया था सोलंकी रूलर्स ने जो गुजरात से थे, पर राजस्थान में उन्होंने बनवाया था। ऐसे बहुत सारे उन्होंने टेम्पल्स मंदिर बनवाए थे। ये जो मंदिर थे ये बनाए गए थे व्हाइट मार्बल के, और क्या कलाकारी थी इनके अंदर, जो दीवारें थी उनके अंदर मूर्तियां गड़वाई गई थी।
जो स्टैचू है जो मंदिर के अंदर रखा जाता है वो इन लोगों ने रखवाया। गोमातेश्वरा जो स्टैचू है वो रखवाया श्रवण बेला गोला के अंदर, जो कर्नाटक के अंदर जगह है। ओहो, आप देख सकते हो क्या स्टैचू रखवाया। तो याद रखना, गोमत कर्नाटक के अंदर स्टैचू रखवाया था, वहां पर क्या स्टैचू था। अब हम बात करते हैं Monumental Architecture जो था साउथ इंडिया का, 800 से लेके 1200 एडी के बीच में। आप देख सकते हैं साउथ इंडिया में तीन इंपॉर्टेंट किंगडम्स थे, पालवास हमने पहले पढ़ा है, पांड्यास, चोलास, जिनको आर्ट आर्किटेक्चर के अंदर बहुत इंटरेस्ट था। अब इसको कैसे याद करना है, देखिए राज राजेश्वर टेम्पल, ये राज भाई साहब ने बनवाया था, राज राजा ने बनवाया था। फिर लास्ट क्लास में अगर आपको याद है, राजेंद्र द फर्स्ट, उनको एक टाइटल दिया था, गंगाई कोंडा जो चोलापुरम टेम्पल है वो भी इन्होंने बनवाया था, क्योंकि इनको टाइटल दिया था लॉर्ड ऑफ द गंगा, क्योंकि इन्होंने काफी हिस्सा अपने कंट्रोल में कर लिया था। तो याद रखना, राजेंद्र भाई साहब ने गंगाई कोंडा, राजेंद्र जी गंगा जाते रहते हैं, गंगाई कोंडा टेम्पल बनवाया था। कैलाश टेम्पल, कैलाश आश से याद रखना, एलोरा में बनाया गया था राष्ट्र कुत्ता के द्वारा। कैलाश राश ऐसे राइम करके याद कर लेना, और ये जाना जाता है इसकी सुंदरता की वजह से। इतना क्लियर हो गया, दोबारा बोल रही हूं, राज राजा ने बनवाया था राज राजेश्वरी टेम्पल। राजेंद्र भाई साहब जाते रहते हैं गंगा, तो उन्होंने बनवाया था गंगाई कोंडा, चोलापुरम टेम्पल, और जो कैलाश राष्ट्रकूटास ने बनवाया था, ये चीजें याद कर लेना, नंबर आपको मिल जाएंगे। अब बात करते हैं चोलास की। जो कैलाश राश टेम्पल है, वैसे वो मैं आपको बता देती हूँ, वो कृष्णा द फर्स्ट ने बनवाया था, ये आगे बात करेंगे बट याद रख लेना। चोलास के बारे में जब हम बात करते हैं, उन्होंने भी बहुत सारे टेम्पल्स बनवाए थे। जो इनके टेम्पल्स थे वो द्राविडियन स्टाइल के थे। मैंने आपको बता दिया द्राविडियन स्टाइल कैसा होता है, बाउंड्री होती है, वाटर टैंक होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, नगारा के अंदर मैंने आपको बताया था टावर या शिकारा कर्व्ड होते हैं। इनके जो टावर होते हैं उसकी शेप पिरामिड जैसी होती है और उसको बोला जाता है विमाना। ये होता है द्राविडियन स्टाइल। तो चोला के जो रूलर थे उन्होंने, मैंने आपको अब भी बताया, राज ने जो टेम्पल बनवाया था, राज राजा ने, याद है राज राजेश्वर टेम्पल, वो सेम रिपीट करके बताया गया कि वो चोलाज ने बनवाया था। किसकी याद में? भगवान शिव की याद में। जो इस टेम्पल की एंट्रेंस है उसे हम बोलते हैं गोपुरम। तो गोपुरम जो है वो आपको साउथ में मिलेंगे, नॉर्थ में नहीं मिलेंगे। और इस गोपुरम की हाइट है लगभग 94 मीटर ग्राउंड के ऊपर।
अब जो कैलाश टेम्पल है, जो इलोरा में था, कैलाश राष्ट्रकूटास ने बनवाया था, वो बनवाया गया था राष्ट्रकूटा के जो किंग थे कृष्णा द फ़र्स्ट. के से कैलाश, के से कृष्णा द फ़र्स्ट ने बनवाया था और ये एक पत्थर को काट के टेंपल बनवाया गया था। ओहो, वन ऑफ़ इट्स काइंड है, देखने वाला है ये टेंपल। अब बात करते हैं दिल्ली सल्तनत की। 1206 से लेके 1526 के बीच में दिल्ली सल्तनत जो थी वो रूल कर रही थी और हमने इसके बारे में पिछली क्लासेस में पढ़ा है। उन्होंने आर्किटेक्चर पे खूब ध्यान दिया। तो वो जो दिल्ली सल्तनत थी वो तुर्क लोग थे, अफगान से आए हुए लोग थे, तो उन्होंने आके इंडिया में जब काम किया तो इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर बन गया, नया स्टाइल आ गया ना इंडो इस्लामिक, क्योंकि वो तुर्क और अफगानिस्तान से अपना आइडिया भी लेकर आए थे। अब इस पीरियड के दौरान बहुत सारे पैलेसेस बने, फोर्ट्स बने, ग्रेवयार्ड्स बने जहाँ लोगों को दफनाया जाता है, मॉस्क बनाई गई, इस्लाम था उस टाइम पे। इन बिल्डिंग्स का एक खास बात यह है कि एक डोम होता है, गोल सी शेप होती है, बड़े होते हैं, मीनार होती है इन बिल्डिंग्स के अंदर। इस पीरियड में जो सुल्तान थे दिल्ली के, उन्होंने अलग अलग मॉस्क बनवाए। सबसे पहले जो कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे दिल्ली सल्तनत के पहले राजा थे, उन्होंने जो मॉन्यूमेंट्स बनवाए उसके लिए जो सेंटेंस है वो है, क्यों झोपड़ा बनवाया अजमेर में, इससे अच्छा मीनार कर लेते पूरा। अब सुनिए, जो क्यों है वो है कुवात उल इस्लाम मॉस्क। क्यों बन गया कुवात उल इस्लाम मॉस्क। फिर झोंपड़ा, उन्होंने जो झोंपड़ा बनवाया उसका नाम था ढाई दिन का झोंपड़ा, ये भी हो गया झोंपड़ा। ये जो ढाई दिन का झोंपड़ा था, ये जो मॉस्क थी ये अजमेर के अंदर थी। तो मैंने अभी बताया क्यों झोंपड़ा बनवाया अजमेर में, ये दो चीजें क्लियर हो गई। इसके बाद इन्होंने कुतुब मीनार की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी थी, लेकिन अचानक से इनकी डेथ हो गई थी घोड़े से गिर के, और इसको पूरा किया था इल्तुतमिश ने, जो उनके सक्सेसर थे। आ, ये जो है पाँच स्टोरी बिल्डिंग है और 70 मीटर इसकी हाइट है। तो याद रखना ऐबक ने शुरू किया, तो तभी मैंने बोला इससे अच्छा मीनार कर लेते पूरा। वो मीनार कौन सा है? कुतुब मीनार। इजी, याद हो गया। अब हम बात करेंगे खिलजी ने क्या क्या बनवाया। याद है अलाउद्दीन खिलजी लास्ट क्लास में इंटरेस्टिंग बात बताई थी कि कैसे उसने अपने अंकल को मार गिराया था। इन्होंने काफी बिल्डिंग्स बनवाई। तो खिलजी को ख्वाजा से रिलेट करना, अब इसके लिए सेंटेंस है, अल्लाह का दरवाजा खास था और जमैत खाना भी था वहाँ। अब देखो अल्लाह का दरवाजा क्या है, वो है अलाई दरवाजा, जो बहुत फेमस था, रेड स्टोन का बना था, मार्बल का बना था। फिर खास क्या है, उन्होंने बनवाया हौजे खास।
ठीक है। और जमैत खाना मॉस्क भी उन्होंने बनवाया। तो मैंने सेंटेंस बना दिया, अल्लाह का दरवाजा खास था और जमैत खाना भी था वहां। इजी, याद हो जाएगा। अब बात करते हैं घियासुद्दीन तुगलक की। घियासुद्दीन तुगलक भाई साहब ने जो बनवाया था वो बनवाई थी एक नई सिटी दिल्ली के अंदर जिसका नाम था तुगलाबाद, अपने नाम पे रख दी। घियासु ने घिस घिस के तुगलाबाद बनवा दिया था। फिर आए मोहम्मद बिन तुगलक, क्योंकि मोहम्मद जहान को देखते हैं तो याद रखना मोहम्मद बिन तुगलक ने एक नई सिटी की स्थापना की थी जिसका नाम है जहांपना। फिर आए फिरोज तुगलक, उन्होंने अपने नाम पे आधारित बहुत जगहें बनवाई जो दिल्ली के आसपास है, जैसे जौनपुर हो गया, फिरोजपुर हो गया, हिसार, फिरोजाबाद, फतेहाबाद और काफी सारे मॉस्क, स्कूल और ब्रिजेस भी बनवाए। इसके बाद आ जाते हैं सैयद। अगर आपको याद हो सैयद और लोधी आए थे जिन्होंने बहुत सारे टूम्स बनवाए। अब टूम क्या होता है? वो जगह जहां पर किसी को दफनाया जाता है और ऊपर एक बिल्डिंग बना दी जाती है गोल सी, उसे हम टूम बोलते हैं। तो अब जो सैयद है वो बन गया शाहिद। अब शाहिद ने क्या क्या बनवाया था? एक तो मुबारक शाह और एक मोहम्मद शाह के टूम, ये इस टाइम पे बने थे। तो मैंने जो सेंटेंस बनाया वो बनाया शाहिद ने बोला मुबारक मोहम्मद शाह। उसके बाद लोधीज ने क्या कुछ बनाया था, इसके बारे में जो सेंटेंस है आप ऐसे बोल सकते हो, बड़ा गम रहता था तो मौत की मस्जिद बनवा गए। बड़ा गम रहता था, बड़ा गम क्या है? बड़ा गुंबद रहता था तो मौत की मस्जिद उन्होंने बनवाया था सिकंदर लोधी ने। ये जो चीजें थी ये लोधी टाइम पे बनी थी, तो आप ऐसे याद कर सकते हो। सिकंदर लोधी का भी टूम बनाया गया था लोधीज के टाइम पे। अब बात करते हैं डेक्कन की। डेक्कन के अंदर या आप कह सकते हैं साउथ इंडिया में दो राज्य चल रहे थे, एक है बहामनी और दूसरे है विजयनगर, जिन्होंने अपनी बिल्डिंग्स बनवाई थी। तो जो बहामनी स्टेट है उन्होंने अलग अलग चीजें बनवाई, लेकिन उसको अब याद कैसे करना है, बुक में तो मुश्किल वे में दिया हुआ है, तो आप ऐसे याद कर सकते हो, जमा चार दरवाजे में महमूद गवान को याद करते रहते थे। अब ये क्या है, जमा चार दरवाजे में, एक तो जमा से हो गया जामा मस्जिद, चार दरवाजे से हो गया चार मीनार, मोहम्मद गावन जो कि है मदरसा ऑफ महमूद गावन जो इन्होंने बनवाया था, तो ऐसे याद कर सकते हो, जमा चार दरवाजे में महमूद गावन को याद करते रहते थे। वैसे ही टूम बनवाया गया फिरोज शाह के याद में एट गुलबारा, ये याद कर लेना, अच्छा आर्किटेक्चर है। अब विजयनगर में क्या क्या बनवाया गया, देखिए विजय से याद रखना, विजय किसकी हो, रामा, और साथ में स्वामी है वो हमारे, तो हजारा रामा और विठल स्वामी टेम्पल विजयनगर के द्वारा बनवाया गया।
क्लियर हो गया? अगर ट्रिक से याद करोगे तो आसान हो जाएगा। अच्छा, आगे जाने से पहले मैं ये बता देती हूँ, जो मॉस्क वर्ड है वो अरेबिक लैंग्वेज से आया है, जिसका मतलब है वो वाली जगह जहां मुस्लिम जाके भगवान को याद करते हैं। आ, यहाँ पर जो मुस्लिम लोग हैं वो नमाज भी पढ़ते हैं। खासतौर पे आपने देखा होगा जामा मस्जिद में जब नमाज पढ़ी जाती है तो जो मुस्लिम लोग हैं वो अपना जो मुंह है वो मक्का की तरफ को रखते हैं। मक्का इंडिया के वेस्ट में पड़ता है, तो उस तरफ देख के वो नमाज पढ़ते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं कि मुगल्स के टाइम पे किस तरीके का आर्किटेक्चर था। फोर्ट्स बने, पैलेसेस बने, टूम्स बने, मॉस्क्स बने। खास तौर पे जो अकबर थे उनको तो आप कह सकते हो टॉप क्लास प्यार था आर्किटेक्चर के साथ। और अकबर ने बहुत सारे फोर्ट्स, किले बनवाए, बिल्डिंग्स बनवाई रेड स्टोन के साथ। अकबर को याद करना, टोपी उनकी रेड कलर की थी तो उन्होंने रेड स्टोन के साथ चीजें बनवाई। अब अकबर ने क्या-क्या चीजें बनवाई? देखिए, अकबर ने जो बनवाया उसमें ईरानियन और इंडियन स्टाइल मिलता जुलता था, तो इसके लिए सेंटेंस है खास आम, जो हम खाते हैं, खास आम बुलंद दरवाजे से पंच महल और जामा मस्जिद ले जाता था। दोबारा बोल रही हूं, खास आम बुलंद दरवाजे से पंच महल और जामा मस्जिद ले जाता था, पर उसने देखा वो पहुंच गया फतेहपुर सीकरी। अब क्या क्या है इसके अंदर? एक तो इमारतें बनवाई उन्होंने फतेहपुर सीकरी के अंदर, जामा मस्जिद उसका नाम जिक्र किया, पंच महल उसका नाम जिक्र किया, दीवाने आम याद आ गया, वो बताया खास आम, दीवाने खास याद आ गया, बताया था आम खास या खास आम बुलंद दरवाजे से। इसके अलावा उन्होंने एक बड़ा गेट भी बनवाया था जिसे हम बोलते हैं बुलंद दरवाजा। ये तो था अकबर की बात। जहांगीर ने बनवाया था, जहांगीर अकबर के बेटे थे, उन्होंने टूम बनवाया था अकबर के लिए सिकंदराबाद के अंदर, और एक और टूम बनवाया था इत्मत उद दौला के लिए। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जो अकबर थे वो दौलत वाले थे जिनके लिए जहांगीर ने टूम बनवाया। तो एक अकबर का टूम और दौलत वाले थे तो दौला, ये दोनों बनवाए जहांगीर ने थे। अब बात करते हैं शाहजहां, जिनको मतलब अकबर से भी ज्यादा प्यार था आर्किटेक्चर के अंदर, तो उनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। इनके टाइम पे क्या-क्या बना, वही चीजें बन रही हैं, लेकिन वो चीजें इस बार जो है, जैसे दीवाने आम हो गया, दीवाने खास, वो फोर्ट है आगरा के अंदर। जामा मस्जिद भी बनी इनके दौरान, मोती मस्जिद, ताजमहल भी बना। इसको याद करने का तरीका, खास आम जो आगरा से थे वो जमा मोटे नहीं थे पर ताजमहल लेके जाते थे। अब देखिए, खास दीवाने खास, आम दीवाने आम, उसके बाद जामा मस्जिद, मोती मस्जिद। अब ये मोती मस्जिद को मैंने मोटी से याद करवाया है और ताजमहल की भी हमने बात कर ली। इन सारी इमारतों में से जो इमारत सबसे ज्यादा सुंदर है जो शाहजहां ने बनवाई थी वो था ताजमहल, जो बिल्कुल यमुना नदी के तट पे है आगरा में। ये उन्होंने अपने प्यार मुमताज महल की याद में बनवाई थी। इसमें बीस हजार कारीगरों ने काम किया, बाईस सालों तक काम किया, तब ताजमहल जाके खड़ा हुआ और कम से कम नहीं तो तीन करोड़ का खर्चा हुआ उसके ऊपर। उसके ऊपर बहुत सारे आप कह सकते हैं पत्थर लगाए गए और नहीं तो बीस वैरायटी अलग-अलग ढंग के पत्थरों का इस्तेमाल किया गया। और आज की डेट में दुनिया के जो सात वंडर्स हैं उनमें से एक ताजमहल भी है। इसके अलावा बनवाया गया था रेड फोर्ट, जो शाहजहां ने ही बनवाया था। रेड सैंडस्टोन का रेड फोर्ट बनवाया था। अब इसको याद करने का क्या तरीका है, आप ऐसे याद कर सकते हैं, ख्वाब है रेड फोर्ट का रंग शाह बुर्ज जैसा हो। अब देखिए ख्वाब है तो उसके नाम से आपके जगह का नाम है ख्वाब का। ख्वाब है, रेड फोर्ट भी उन्होंने बनवाया था, रंग कौन सा था, रेड कलर का था। फिर उन्होंने बनवाई जो नई चीज है शाह बुर्ज, तो तीनों चीजें कवर हो गई इसके अंदर। जो भी इमारतें बनाई गई थी बहुत महंगे स्टोन्स पत्थरों के साथ उसको डेकोरेट किया, गोल्ड के साथ चीजें लगाई गई, सिल्वर की चीजें लगाई गई, जेम्स का इस्तेमाल किया गया। और इसके अलावा उन्होंने मोती मस्जिद, जिसका जिक्र मैं कर चुकी हूँ, वो भी बनवाया था। लेकिन मैं अब इसलिए बता रही हूँ क्योंकि उसको बनने में चार साल लगे थे और तीन लाख का खर्चा आया था। व्हाइट मार्बल की बनी हुई है मोती मस्जिद, इतना ध्यान रखना। अच्छा, आखिरी चीज ये है कि आ, मुसम्मन बुर्ज जो है वहां से आप देख सकते हैं, व्हाइट मार्बल की जो बनी हुई इमारत है वहां से आप देख सकते हैं ताजमहल को। ये भी शाहजहां ने बनवाई थी। इनफैक्ट इस बुर्ज में उनकी डेथ हुई थी। शाहजहां ने एक सिटी भी बनवाई थी जिसका नाम है शाहजहाबाद। ये उन्होंने स्थापित की थी 1639 एडी के अंदर। और जामा मस्जिद भी उन्होंने बनवाई थी, जो कि मैंने आपको बता चुकी हूँ। जामा मस्जिद आ, इंडिया की सबसे लार्जेस्ट मॉस्क मानी जाती है। एक बड़े प्लेटफॉर्म पे इसको बनाया गया। उसको पूरा करने के लिए दस साल लग गए थे। जो टूम्ब है जहांगीर का वो भी बनवाया गया है शाहदारा के अंदर पाकिस्तान में। और ये टूम जो जहांगीर का बना था ये शाहजहां ने ही बनवाया था और इसको डेकोरेट कराया गया था व्हाइट मार्बल से। अब शाहजहां को सिर्फ इमारतों का शौक नहीं था, उनको बाग बगीचे का भी शौक था, जिसकी वजह से उन्होंने बहुत सुंदर सुंदर गार्डन स्थापित किए, जैसे शालीमार गार्डन दिल्ली में, वजीर गार्डन कश्मीर में देखने वाला है। बहुत सुंदर सुंदर गार्डन उन्होंने ताजमहल, रेड फोर्ट के आगे भी स्थापित किए थे उस टाइम पे।
अब इनका ना एक थ्रोन था, गद्दी थी जिसे हम बोलते हैं पीकॉक थ्रोन, वो रखा गया था दीवाने खास में, लेकिन बाद में उसे नादिर शाह अपने साथ ले गए थे पर्शिया में। उसको बनाने के लिए तीन लाख रुपए लगे थे, वाइट मार्बल का बना था, सात साल लग गए थे उसको पूरा होने के लिए। तो यही थी आज की इंफॉर्मेशन। अब मैं उम्मीद करती हूँ कि इन ट्रिक्स के साथ आपको काफी हद तक चीजें याद हो जाएंगी। जाने से पहले मैं आपसे दो क्वेश्चंस पूछना चाहती हूँ। पहला क्वेश्चन ये, सन टेम्पल और तेजपाल टेम्पल कहाँ पर है? और दूसरी चीज ये कि आपने मुझे ये बताना है कम से कम पांच चीजें जो शाहजहां के टाइम पे बनवाई गई थी। तो ये थी आज की क्लास। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please make sure you like, share and subscribe. हम फिर मिलेंगे, till then take care, bye bye.